Hello everyone, welcome back to Achievers Academy. So guys, जैसा अपडेट था फटाफट से एचपीएससी की आंसर की का, तो एज यूजुअल एचपीएससी अपनी आंसर की विद इन वन डे दे देते हैं, तो सेम है। तो देखिए भाई, अनाउंस कर दिया है general information to the candidates who have appeared in the screening test for the post of post graduate teachers that is PGT और subject commerce, mathematics, chemistry, Hindi, physics, English, history, economics and biology, जो 9 और 10 को हुए थे, जो भी एग्जाम्स हुए थे भाई, that the commission has upload the standard question booklet and standard answer key. ये वेबसाइट है H P S C G O V dot in. Inviting objections regarding, मतलब आज रात को अभी ये लिंक एक्टिवेट हुआ नहीं है, मतलब थोड़ी देर तक आंसर की डाउनलोड होनी शुरू हो जाएगी। आफ्टर डेट आपको कोई भी इसके रिगार्डिंग कोई भी आपको क्वेश्चन ऐसा लग रहा है जिसका आंसर आपको लग रहा है कि रोंग है आंसर की में, तो candidate are advise to file objection according to the standard question booklet and answer key only. Fees होगी पर ऑब्जेक्शन ढाई सौ रुपये, ठीक है, पर ऑब्जेक्शन है, मतलब आप दो ऑब्जेक्शन लगाओगे तो फाइव हंड्रेड रुपीज़ होगा। The candidates are advise to log in at the above given web address in order to file their objections. The objection portal will be functional from, ध्यान रखिए ऑब्जेक्शनल का पोर्टल ये है, लो भाई ग्यारह नौ, मतलब ग्यारह तारीख से आप ऑब्जेक्शन लगाना शुरू कर सकते हो, मतलब भाई आज रात तभी आंसर की आएगी, चलो उसको मैच कर लेना। फिर ग्यारह बारह तेरह, मतलब आपको ढाई दिन है, क्योंकि यहाँ पर टिल फाइव नहीं है, देख लो बारह बजे तक है ये, ठीक है ना। तो तेरह तारीख की दोपहर बारह बजे तक आप अपने जो भी ऑब्जेक्शंस हैं उनको सबमिट कर सकते हैं। उसके बाद जो लिंक है वो डिसेबल्ड हो जाएगा। तो इस तरीके से ऐसा लग रहा है भाई इतनी फास्ट प्रोसेस है तो डेफिनेटली रिजल्ट भी जल्दी देखने को मिलेगा। So good luck for the next subjective paper. Bye bye, take care, have a nice day, thank you so much.
निकलिए।